जय हिंद दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त बुलेट सिंह, स्वागत है आपका क्षत्रिय मंडल में। दोस्तों, जो मुदगर का अभ्यास कर रहे हैं, जो क्षत्रिय प्राणायाम कर रहे हैं, उनके लिए मैं एक डाइट चार्ट लाया हूँ। जो ओवरवेट है, यानी जो हद से ज़्यादा और बहुत जल्दी अपना वज़न कम करना चाह रहे हैं, उनके लिए एक छोटा सा diet plan. शुरुआत ये जेंट्स और लेडीज़ दोनों के लिए उपयोगी रहेगा, क्योंकि हमारे कई सारे क्लाइंट्स मेरी माताएं बहनें हैं, तो उन दोनों के लिए यूज़फुल रहेगा ये वीडियो, ये diet plan. तो शुरुआत करना है आपको सुबह सुबह नहार पेट पानी से। आपको देखिए दोस्तों, सुबह सुबह जब आप जैसे उठते, बिना मुंह में पानी डाले जाकर आपको बिना कुल्ला किए जाकर आपको पीना है कम से कम आपकी कैपेसिटी के हिसाब से कम से कम एक लीटर पानी, जो कि रात भर तांबे में रखा हुआ रहना, और हो सके तो वो पानी को वही तांबे के पात्र में थोड़ा सा उसको गुनगुना करके गरम गरम गुनगुना गुनगुना पानी पीजिए। गुनगुना पानी क्यों? क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर आप घी खा रहे कभी, या बटर खा रहे, या कुछ चिकनाहट भरा तेल भरा चीज़ खा रहे, अगर आप हाथ का इस्तेमाल करते हो तो आप हाथ को देखेंगे वो चिकनाहट आ रहा जल्दी से छूटते नहीं हाथों से, और बाहर के खाने का तो बोलना ही क्या, कितनी सारी गंदगी चीज़ें रहती। तो गर्म पानी अगर आप सेवन कर रहे हैं तो आपके अंदर की जितनी भी गंदगी है, जितना भी एक्स्ट्रा फैट है, उसको वो कम करने में आपको आसानी रहेगा और मेटाबॉलिज्म आपका बहुत शानदार रहेगा। शुरुआत होने के बाद में आप जाके फ्रेश हो सकते हैं, पानी पीने के बाद आप जाके फ्रेश हो सकते हैं। फ्रेश होने के बाद आप आइए, थोड़े से डंड लगाइए, थोड़े से बैठक लगाइए, थोड़ा सा मुदगर अभ्यास कर लीजिए। मुदगर अभ्यास करने के बाद में जैसा आपकी बॉडी कूल होते रहती, शांत होने के बाद में आपका टेम्परेचर नॉर्मल, जैसे पसीने में नहा लिए। देखिए दोस्तों, कभी भी क्षत्रिय प्राणायाम करने से पहले आपको कभी भी लंगोट पहनना बहुत ज़रूरी। बॉडी में हीट आने के बाद ही आप मुदगर समतोला या कुछ और अभ्यास करिए। तो जैसा जैसा आपकी बॉडी शांत हो जाती, एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाती, नॉर्मल टेम्परेचर पे जब आपकी बॉडी आ रही, तब आपको सीधे सीधे लेना है कुछ भी जूस, जैसे कि कद्दू का जूस हो गया, लौकी का, या पम्पकिन का जूस हो गया, या यानी जितने भी कद्दू की प्रजाति के जूसेस है, करेले का जूस बहुत अच्छा है WEIGHT LOSS के अंदर, या स्नेक गार्ड हो सकता है वो, और पेठा, पेठा तो ऐश गार्ड बहुत ज़बरदस्त काम करेंगे आपको फैट लॉस के अंदर। ये जूस आपको लेना है कम से कम ढाई सौ से तीन सौ एम एल। इसका जूस अगर आप पी रहे हैं तो आपको फैट लॉस के अंदर बहुत अच्छे से मदद होंगी। उसके बाद आप ऊपर से थोड़ी एक पाँच दस मिनट का गैप देके थोड़ा सा आप कुछ भी एक फ्रूट खा सकते हो, चाहे केला हो या जाम हो या आम हो, जो भी सीजनेबल फ्रूट है वो फ्रूट खा सकते हैं आप। फ्रूट खाने के बाद थोड़ा सा गैप देके आपको जैसे आप ब्रेकफास्ट की ओर बढ़ रहे, ब्रेकफास्ट की ओर बढ़ते समय जैसे जैसे आप ब्रेकफास्ट की ओर बढ़ रहे हैं, ब्रेकफास्ट में आप हाई प्रोटीन का डाइट लेना, जैसे कि मूंग दाल हो गया, जो स्प्राउटेड हो, चना हो गया, उसको थोड़ा सा फ्राई कर ले सकते हैं आप। मिर्च मसाला ज़्यादा नहीं डालना, उसमें थोड़ा सा स्प्राउटेड ज़्यादा से ज़्यादा खाने की कोशिश करिए, जिससे आपका एनर्जी लेवल बढ़ा हुआ रहेगा और आपको डाइजेस्ट भी जल्दी से होगा। अगर आप ये स्प्राउटेड चीज़ें कुछ भी ले रहे हैं तो उसके साथ आप गुड़ खाना ज़रूरी, क्योंकि थोड़े स्प्राउटेड चीज़ें ऐसे हैं कि जो आपको गैस पैदा कर सकते हैं। गैस का दुश्मन है दोस्तों जो कि है गुड़, और आपको डाइजेशन के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे उन्हें। ब्रेकफास्ट में आप कुछ ओट्स भी ले सकते हैं, दलिया भी ले सकते हैं। ब्रेकफास्ट में आप कुछ ओट्स भी ले सकते हैं, दलिया भी ले सकते हैं या खिचड़ी भी खा सकते हैं बिना मसाले मिर्च की। ठीक है, ये ब्रेकफास्ट हो गया। ब्रेकफास्ट के आप कम से कम घंटे डेढ़ घंटे के बाद फिर से वापस गर्म पानी पीना है आपको, गुनगुना पानी, खौलता हुआ पानी नहीं, गुनगुना पानी। जितना आप गर्म पानी पीएंगे यानी गुनगुना पानी पीएंगे, उतना आपको उन्हें डाइजेस्ट अच्छे से करेंगे, आपका मेटाबॉलिज्म बहुत ज़बरदस्त रखेंगे और साथ ही साथ फैट लॉस के अंदर आपको बहुत हेल्प करेंगे उन्हें। ठीक है, उसके होने के बाद, ये होने के बाद ब्रेकफास्ट से पहले भी कम से कम एक आधा पौन घंटा पहले भी अगर आप दो तीन गिलास गर्म पानी पी रहे हैं तो वो भी आपको बहुत सहायक रहेगा। लंच की बात अगर करें दोस्तों तो लंच के अंदर आपको शुरुआत सलाद से करना है, जैसे कि ककड़ी हो गया, खीरा हो गया, गाजर हो गया, मूली बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, किडनी को आपके अच्छा रखती, आपके ब्लड को अच्छा रखती, बीपी शुगर नॉर्मल रखती। ऐसे सलाद कई सारे किस्म के सलाद हैं। सलाद के बाद आप छोटे मोटे रोटी खा सकते हैं। रोटी भी कैसा खा सकते हैं आप, रोटी भी अगर पॉसिबल है आपको तो गाजर घस के डालिए। आप जब आटा गूंथते हैं उसके अंदर गा, गा, गाजर घस के डालिए या बीटरूट घस के डालिए या मूली, सबसे अच्छा मूली के पराठे, पराठे मतलब उसके अंदर घी और तेल नहीं रहना, नॉर्मल ऐसी थोड़ी सी मेथी डाल के उसको अच्छे से घस लीजिए। घसने के बाद आटे में ही मिला के उसके पराठे बना के आप सेवन कर सकते हैं। किसी भी सब्जी के साथ पनीर आप खा सकते हैं, किसी भी हल्की फुल्की सब्जी के साथ, बॉइल्ड वेजिटेबल्स के साथ, जो आप जैसे कि आलू हो गया, ये भी थोड़ा सा काली मिर्च, थोड़ा सा नींबू डाल के उसको बॉईल करके आप खा सकते हैं। अच्छे से खाने के बाद में दोस्तों एक घंटे डेढ़ घंटे के बाद थोड़ा सा पानी पी लीजिए आप। आ, पानी ये लंच के साथ साथ आप दोस्तों ऐड कर सकते हैं उसके अंदर छाछ, थोड़ा सा ज़ीरा, थोड़ा सा काला नमक छाछ के अंदर अगर आप मिला रहे तो आपको फैट लॉस के अंदर बहुत सहायक रहेगा। बहुत अच्छी चीज़ है, समर के अंदर तो बहुत अच्छा काम करेंगे आपको। शाम के टाइम पर दोस्तों आप थोड़ा सा स्नैक्स के तौर पे फिर वापस से आप पहले स्नैक्स से पहले एक आधा घंटा पहले गर्म पानी का सेवन ज़रूर करिए जितना हो सके। ये नहीं कि धूप काला है यानी गर्मी का सीज़न है, समर का सीज़न है, इसके अंदर और गर्मी करो और गर्मी गर्म गर्म पानी कैसा पिया जाएगा हमारे को। देखो दोस्तों, कई सारे लोग चाय पीते, कॉफ़ी पीते, जो कि अपन छी भी नहीं सकते, उतना हीट रहता उसके अंदर, उतना तो नहीं, लेकिन बस एक गुनगुना पानी, जैसा जैसा आप पी रहे गुनगुना पानी, आपको एक गर्मी के दिन में एक तो प्यास कम लगेंगी, यानी पानी आपको तलब रहती पानी की, वो पानी की तलब आपको कम लगेंगी।
और साथ ही साथ जितनी आपकी गंदगी जमा होती जा रही सालों से, वो आहिस्ते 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 निकलते जाएंगे और शुद्ध पानी मिलेगा आपको। ठंडा पानी अपना दुश्मन है, वो ये बस यहाँ तक, यहाँ तक मुंह का मज़ा रहने दो या ठंडे पानी की तासीर रहने दो, यहाँ तक है दोस्तों। तो थोड़ा बहुत अगर अपन कंट्रोल करें यहाँ तक के लिए, यहाँ पे जाने के बाद आपको कुछ भी टेस्ट महसूस नहीं होता, कुछ भी फील नहीं होता। अगर आप कितना भी चटपटा खाओ या कितना भी मसालेदार खाओ, यहाँ तक ही आपको फील होने का, यहाँ के नीचे आपको कुछ नहीं फील होता। ये जब आपके गले से उतर रहा तो आपके ऑर्गन्स को फील करता। आप जैसा अपना जिस्म एक मंदिर है, आप उसको जैसा रखेंगे वैसा उन्हें रहेगा। आप उसको अच्छे से रखेंगे यानी अच्छा डाइट देंगे उसको तो वो अच्छा रहेगा। अगर आप उसको ख़राब देंगे तो आप उसको ख़राब रिजल्ट देंगे उन्हें। तो शाम में स्नैक्स से पहले थोड़ा सा पानी का सेवन करिए। पानी के सेवन, गुनगुने पानी के सेवन के बाद थोड़े से आप भुने हुए मूंगफली खा सकते हैं, उसमें नमक मिर्च कुछ नहीं देना। भुने हुए मूंगफली या फिर भीगे हुए बादाम, ये भीगे हुए बादाम एज ए स्नैक आप ये दिन भर भी कर सकते हैं। थोड़े बहुत मूंगफली, थोड़े बहुत बादाम दिन भर भी आप, आपको अगर भूख ज़्यादा लग रही तो आप दिन भर भी इसका सेवन कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा कुछ भी जूस हो गया, जूस भी ले सकते हैं आप, कोई भी फ्रूट का जूस ले सकते हैं विदाउट शुगर। कभी भी आपको शुगर खाना ही नहीं है, शुगर आपके लिए जहर है। हो सके तो आप गुड़ खाइए, गुड़ का सेवन करिए। गुड़ के सेवन के बिना गुड़ का सेवन ज़रूर कीजिए। उसके बाद आइए बढ़ते हैं डिनर की ओर। डिनर में दोस्तों जैसे कि मैं आपको बोला, भोजन से एक आधा घंटा पहले गुनगुना पानी अगर आप सेवन कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत फ़ायदा है। खाना खाते समय थोड़ा बहुत पानी चल पी लिया आप चल जाता। ऐसा नहीं कि खाना खाते उस टाइम पे बिल्कुल ही पानी नहीं पीना। देखिए आप कोई अगर मिक्सर ग्राइंडर में कुछ मसाले वगैरह पीसते हैं तो उसके अंदर बिना पानी के आप पीस ही नहीं सकते, थोड़ा बहुत पानी तो उसके अंदर गिरना ही गिरना। तो ऐसा नहीं है कि टोटली अपन बिना पानी के खाना खाना। रात के खाने में आप नॉर्मल घर का ही खाना सक-, खा सकते हैं, दाल चावल खा सकते हैं, या थोड़ा बहुत शाम में फिर से दलिया खा सकते हैं। दलिया, अ, दलिया कैसा रहना, द-, चावल एकदम गले हुए, थोड़ा लिक्विड टाइप, उसके अंदर वेजिटेबल्स डाल सकते हैं आप, फूल गोभी डाल सकते हैं, गाजर डाल सकते हैं, आलू डाल सकते हैं, कई सारे फ्रूट्स हैं जो अपने घर में अपनी माँ बहन और बीवी बना सकती हैं। तो थोड़ा सा उनको अगर आप हेल्प करें, उसके अंदर दाल भी डाल सकते हैं आप, थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए, ये दलिया खाइए, बहुत बढ़िया रहेगा, बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे आपको। और पॉसिबल है तो सोने से आधा घंटा पहले थोड़ा सा दूध पीजिए त्रिफला के साथ। और एक बात याद रखिए दोस्तों, कभी भी खाना खाते कि शाम के टाइम पे खास तौर से आप सब सोने का नहीं है, यानी खास तौर से आपको जब आप शाम का खाना खाते हैं तो थोड़ा सा टहलने निकल जाइए दोस्तों के साथ, इवनिंग वॉक बोलकर। और सोने से पहले दूध का सेवन, त्रिफला के गर्म गुनगुने दूध के साथ त्रिफला का सेवन जरूर कीजिए। बहुत जल्दी मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय महाकाल।